हेलो वॉरियर्स, तो कैसे हैं आप सभी? तो आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने घर पर सुरक्षित होंगे। तो Bhonsala military school class eleven से रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि इस पर एक प्रॉपर वीडियो बनाइए कि कैसे admission, कैसे क्या प्रोसेस है, सारा चीज़। तो ऑल थिंग मैं कवर करने वाला हूँ इस वीडियो में, सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ जिसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी admission के लिए bhonsala military school में। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि हम अठारह हज़ार सब्सक्राइबर के काफ़ी ज़्यादा करीब है। तो इस वीक तक एटीन के सब्सक्राइबर प्लीज़ कंप्लीट करवा दीजिए। तो मेरा नाम है aman singh, आप सभी का स्वागत है एग्जाम टॉक विद aman में। सीधे बात नो बकवास, चलिए शुरू करते हैं। And we are here at Bhonsala military school online website which is official website, ठीक है। तो आप जैसे कि यहाँ देख सकते हैं B M S dot Bhonsala dot in, जहाँ आप भी आकर प्रॉपर इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं bhonsala military school के बारे में, ठीक है दोस्तों। तो यहीं से मैं आज आप सभी को सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो admission के लिए क्या करना होता है, हमें form फिलअप करना होता है, ठीक है। तो form दोस्तों वो आपका अप्रैल से पहले ही आ जाता है, ठीक है। अप्रैल से पहले form जो है वो आ, इनके वेबसाइट पे आता है, उनको आपको डाउनलोड करना होगा और इसे ऑफलाइन मोड में सबमिट करना होगा। ऑफलाइन मोड में कैसे सबमिट करना है ये भी मैं आप सभी को बता देता हूँ। डिमांड ड्राफ्ट ग्यारह सौ का commandant Bhonsala military school Nashik के नाम पर आपको बनाना होगा और उसे bhonsala military school के ऑफिशियल एड्रेस पर सेंड करना होगा। डिमांड ड्राफ्ट क्या होता है इस पर मैंने स्पेशली वीडियो एक बनाया है, अगर आपको नहीं पता तो वो वीडियो आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। ये सबमिट कर दीजिएगा तो ऑफिशियली आपका form सबमिट हो जाएगा bhonsala military school के, आ, bhonsala military school के पास। अगर हम एज की बात करें तो एज 14.5 मतलब साढ़े चौदह साल से सत्रह साल रहना चाहिए, जिसका लास्ट date है थर्टी फर्स्ट जुलाई, जिस ईयर चल रहा है उसका थर्टी फर्स्ट जुलाई, उससे आपका एज कैलकुलेट होगा, ठीक है। Entrance examination Bhonsala military school के द्वारा मई सेकेंड संडे को हर साल कंडक्ट किया जाता है, मतलब कि इस साल भी मई सेकेंड को आप सभी का entrance एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाएगा। अगर हम पैटर्न की बात करें कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो English, mathematics, science, social studies, general affairs knowledge से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जिसका अगर मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की हम बात करें तो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है इंग्लिश से ट्वेंटी, मैथ वन से फिफ्टीन, मैथ टू से फिफ्टीन, साइंस से, साइंस वन से ट्वेल्व, साइंस टू से ट्वेल्व, हिस्ट्री एंड सिविक्स से टेन, ज्योग्राफी एंड इकोनॉमिक्स से ten and general knowledge and current affairs से सिक्स क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Means total number of questions जो है वो हंड्रेड पूछे जाएंगे और मार्क्स होंगे आपके हंड्रेड, ठीक है। फैसिलिटीज़ के बारे में बाद में बात करेंगे, आपको छोटी सी बात बता देता हूँ। Food, mess service, library, daily routine पर मैंने वीडियो बना दिया है। ऐसे काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किए जाते हैं bhonsala military school के द्वारा। आपको जैसा कि पता है कि bhonsala military school एक defence school है, तो सारी डिसिप्लिनरी एक्टिविटी यहाँ करवाए जाते हैं और जो एक्टिविटी से बच्चों को फ़ायदा हो या जो डाइट से बच्चों को फ़ायदा हो वो सारी चीज़ यहाँ फॉलो किया जाता है, ठीक है।
विड्रॉल अगर किसी को करना होगा रीज़न की वजह से तो वो विड्रॉल के लिए भी सबमिशन कर सकते हैं। आ, ये बात तो आप सभी को पता ही है, ठीक है। Fees not refunded in the case of withdrawal, fee नहीं रिफंड किया जाता है विड्रॉल केस में। आप जो ग्यारह सौ रुपये देंगे वो आपको नहीं वापस किए जाएंगे, ठीक है। अब कौन-कौन से सब्जेक्ट की पढ़ाई वहाँ करवाई जाती है इसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि आपको पता होगा कि तीन मेन सब्जेक्ट और एक ऑप्शनल के साथ आपको आगे चलना होता है, ठीक है। तो मेन सब्जेक्ट में देख सकते हैं इंग्लिश, फिजिक्स, मैथ, बायो, और इधर ऑप्शनल की ओर चले तो जीके है, केमिस्ट्री है, defence स्टडी है जो कि ऑप्शनल है, बायोलॉजी भी ऑप्शनल है, ठीक है दोस्तों। <clears throat> स्पेशल फीचर्स की बात अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि स्पेशल फीचर्स आप वहाँ जाके खुद फील करें उसी में अच्छे लगेगी आपको, क्योंकि यहाँ पे जो लिखा है अब ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट सही होगा या हंड्रेड परसेंट गलत ही होगा। तो जब तक वहाँ जाएंगे नहीं तब तक कुछ नहीं पता चलेगा कि क्या स्पेशल फीचर है क्या नहीं है। अब बात कर लेते थोड़े से entrance एग्ज़ाम के बारे में कि entrance एग्जामिनेशन जो कंडक्ट किया जाता है वो MCQ type question examination होता है, जिसमें सारे क्वेश्चन जो होते हैं वो टेंथ के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। टेंथ में मीन्स आप जिस हिसाब से अपेयर कर रहे होंगे और आपका उस समय result आने ही वाला होगा, तो आपको एक बेसिक नॉलेज बिल्कुल रहेगा कि टेंथ के क्वेश्चंस कैसे होते हैं। तो आपको entrance एग्जाम में मेरे हिसाब से कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, क्योंकि बेसिक सिलेबस के क्वेश्चंस रहते हैं, मीन्स आपने जो पढ़ा है वही पूछा जाएगा वहाँ पे, कोई भी एक्स्ट्रा टाइप ऑफ क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। तो इसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप अच्छे से टेंथ को पढ़े होंगे और आपका टेंथ का एग्ज़ाम अच्छा से गया होगा आ, तो आपका मीन्स bhonsala का जो है entrance एग्जामिनेशन भी अच्छा जाएगा। ये आपको पता चल जाएगा आप जब अपना बोर्ड एग्जामिनेशन दीजिएगा वो अच्छा जाएगा तो समझ जाइएगा कि आपको bhonsala का entrance एग्जामिनेशन भी अच्छा ही जाएगा, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा बच्चे ये भी पूछ रहे थे कि bhonsala military school का जो है बोर्ड पैटर्न क्या है, तो वो स्टेट बोर्ड पैटर्न फॉलो करते हैं। इंग्लिश मीडियम का मतलब कि आपको एनसीईआरटी के बुक से पढ़ाई जाएगी और इंग्लिश मीडियम school है दोस्तों। तो जो जो बच्चों को ये कन्फ्यूज़न था कि हिंदी मीडियम है शायद, तो नहीं, आ, स्टेट बोर्ड पैटर्न फॉलो किया जाता है, पर इंग्लिश मीडियम school है जिसमें एनसीईआरटी पैटर्न पूरा फॉलो किया जाएगा। और सिर्फ और सिर्फ आप सिर्फ साइंस साइंस का स्ट्रीम ले सकते हैं, मीन्स साइंस स्ट्रीम के लिए जो जो बच्चे चाहते हैं कि इन class eleventh वो साइंस लेना चाहते हैं तो उन्हें bhonsala military school ज्वाइन करना चाहिए। अगर कोई बच्चे को की रुचि कॉमर्स या आर्ट्स में है तो मैं कहूँगा कि वैसा वहाँ पढ़ाया ही नहीं जाता है, तो वहाँ जाके क्या फ़ायदा, जाके क्या फ़ायदा, वहाँ वो पढ़ाएंगे ही नहीं। तो जो बच्चे साइंस के लिए इंटरेस्टेड है, जो बच्चे defence के लिए इंटरेस्टेड है, उन्हें bhonsala military school बिल्कुल जाना चाहिए। इनके entrance एग्जामिनेशन में एक बार बैठना ही चाहिए, क्योंकि किसी भी defence school में मेरे हिसाब से class eleventh के लिए admission नहीं होता है। आरएमएस में होता है पर उसका वैकेंसी बिल्कुल नहीं रहता है, मतलब कि एक साल वैकेंसी रहता है तो तीन साल नहीं रहता है। तो मैं कहूँगा अगर eleventh में आपको जाना है तो bhonsala military school बिल्कुल जा सकते हैं। अगर किसी भी defence school में class सिक्स या नाइन्थ के लिए आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, फिर भी आपको defence का एक जुनून है, मीन्स आप इस लाइन में ही जाना चाहते हैं, तो bhonsala military school बेस्ट रहेगा आपके लिए class eleven ट्वेल्थ के लिए और फ्यूचर के लिए भी। तो ऑल द बेस्ट आप सभी को। आशा करते हैं कि सारी जानकारी आप सभी को मिल गई होगी।
मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एटीन के मैंने बोला था, प्लीज़ एटीन के करवा दीजिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।